हलो जी कैसे हैं आप सब आप सब को नमस्ते प्रणाम यह देखिए मेरे पास यह टमाटर है और इनका मैं बनाऊंगे सूप तो आईए हम तयार करते हैं सूप की तयारी तो मैंने यहाँ पर टमाटर ले लिया है यह कुछ गड़बड दिखाई दे रहा है यह टमाटर और ले लूँगे यह अच्छा से टमाटर ले लिया है और मैं इनको कट कर लूँगे कट करकी उबार लूँगे यह यहाँ पर मैंने टमाटर को कट कर लिया है अब मैं इसको उबार लूँगे यहां पर मैंने प्रवक देजर डाल लिये हैं और इसके अंदर डाले में एक गलास पानी और इसमें कुछ मसाले एड़ करूंगे यहां पर डाल दूंगे में मसाला इसमें लाल मिर्च धनिया जीरा सोफ और कच्छा जीरा बुनाओ जीरा और चुटकी भर हींग काली मिर्च और नमक और काला नमक भी एड़ करना थाज तो यह सब मैं इसको डाल दूंगे इसके तो यह देगी मेरा सूप करें रड़ी हो गया है दस मिनित ही और पकाऊंगे साँ लिदीती सूप बनकर हुआ है राया है और मैं इसमें डालूंगी तो चमत चिन्नी लिदीती अब चाहिए तो चिन्नी को कम भी घर सेज़के हैं और ज्यादा भी इसको बनकर हो गया तो यार अब ना इसको ठंडा कर लोगी थोड़े देज के लिए ऐसे ही रख दूए उसके बाद मिक्सी में पीशूंगी इसको अब यह देखी सूप बिल्कुल खंडा हो गया है और मैं इसको मिक्सी में डाल दूए यहां पर मेरा सूप तयार हो गया है मिक्सी सी रगलने के बाद देखो गड़ा भी हो गया है जिन्नी आपको पसंद है तो डाली ना पसंद है तो मत डाली यह देखी सूप मेरा कितना गड़ा है दिखा दिया मिन्ने आपको और मैं इसमें थोड़ शिमलाई आड़ करनी तो यहां पर शूप बनकर हो गया है तयार आबे बनेए खाईए वीडियो को पूरा देखना लाइक करना शेर करना सब्सक्राइब करना तक तक के मिलते हैं खटा मिठा जैसा भी पसंद करते हो वैसा ही बनेए